आज की जो रेसिपी है वो है नौमी अश्टमी स्पेशल सुखे काले चने की रेसिपी तो ये वीडियो एं तक देखिये मैं इस वीडियो में कुछ टिप्स और ट्रिक्स दूंगी ये काले चने बनाने के और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हम रेसिपी के लिए इंग्रीडियन्स देख लेते हैं हमें काले चने चाहिए नमक चाहिए जीरा चाहिए धन्या पाउडर जीरा पाउडर हल्दी लाल मिर्ची रिफाइंड ओड और खटाई के लिए अमचूर पाउडर तो जो काले चने मैं एक कत्टोरी काला चना को ओविगो दूँगी यह मंने कुकर में डालकर एक कत्टोरी काला चना को ओविगो दीया है और हम इसे ढदकन लगा के ओव Yapर नाइट के लिए रख देंगे मिनिमम आपको ये चार घंटे तो भिगो नहीं है, अकर आप ओवरनाइट नहीं भी भिगो पाए तो चार घंटे भिगो यह है अब नेक्स्ट मॉर्निंग में हम पानी को ड्रेन करतेंगे और फ्रेश पानी इसमें डालेंगे काले चने में और इसमें एक टेबल स्पून नमक डालेंगे, कुकर को बंद करके गैस पे रख देंगे और जब एक विसल आएगी तो गैस को सिं कर देंगे और उसके बाद अरौंड 15-20 मिनिट होने देंगे चनों को पिकोज काले चने या कोई भी चने होए वो ज़्यादा टाइम लेते हैं अब आप देखे ये जो हमारे चने है वो हो गए है तो अब हम पान लेंगे उसमें तेल डालेंगे तेल जब हीट हो जाएगा फिर हम इसमें जीरा डालेंगे जीरा को स्प्लटर होने देंगे अब जीरा जब स्प्लटर हो गया तो हम इसमें मसाले डालेंगे नमक, लाल मेर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और सब को मिक्स कर देंगे तेल में और 30 सेकंड भूनेंगे अब जब 30 सेकंड हो गए तो हम इसमें चने डालेंगे जो चने का पानी है वो नहीं डालेंगे बट वो आप फेंकना मत उसमें चने का न्यूटरिशन गया हुआ है वो आप आप आज आ सूप पी सकते हैं थोड़ा सा मेने पानी डाला है जब ये पानी सूप जाएगा भीच-बीच में आप इसको हिलाते जाएए जब ये पानी सूप जाएगा फिर हमारे काले चने हो गए अब आप देखें हम हिलाए जा रहे है भीच-बीच में और पानी भी पहले से थोड़ा सूखा है अब जब हमारा चने हो गए तो हम इसमें खटाई में मैंने अनारदाना डाला हैं आप चाहे तो अमचूर पाउडर डाल सकते हैं इसको मिक्स कर देंगे अब आश्मी नमी का पुजन के जो चने है वो तयार है रेड़ तो बीसर्ट विस्टी अगशन्पल एंग रेशिपी है अगर आपको पसंद आई गिव इता थाम्स आप लाइक तुम्सटै गाइक अबसाव हैज आपको अजा याज़ो शब्सक्राइब का नॉंक उड़ा तो don't forget to hit the bell notification button to be notified. हम ऐसे थाली बना के अश्टमी नवमी में लड़कियों को देते हैं.